Hello and welcome friends Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel की Microsoft Excel में खास क्या है क्या सीखने वाले हैं आईए आपको बताता हूँ देखिए यहाँ पर एक छोटा सा डीटा हमारे पास है और हम यहाँ पर offset formula को यूज करेंगे offset formula मैंने आपको एक बर पहले भी सिखाया है लगाना लेकिन वो थोड़ा सा advance था और ये थोड़ा सा beginner वीडियो है तो अगर आप इसको देखते हैं तो आपको एक basic idea हो जाएगा offset formula के बारे में ठीक है तो अभी माल लीजिए कि ये क्या लिखा हुआ है ये 5 लिखा हुआ है अब 5 ये लिखा हुआ है 5 जो है row number 2 में लिखा हुआ है देख सकते हैं column number C है और row number 2 है 5 के ठीक नीचे row number 3 की बात है यानि कि यहाँ पर जो 6 लिखा हुआ है इसका row number 3 है और column जो है C है लेकिन ये जो 7 लिखा हुआ है इसका column number आप देखिए इसका column number B है ठीक है और इसके ठीक पहले यहाँ पर देखिए right side में इसका column number ये जो 0 लिखा हुआ है इसका column number D है ठीक है column number D है ठीक है इसके बात यहाँ पर देखेंगे तो इसका column number है E चाहिक है तो अभी हमें इसको select कर लेता हूँ क्योंकि यहीं से हमें पता करना है तो मैं क्या करूँगा अब यहाँ पर देखिए कितना नीचे आना होगा मैं देखिए एक यह हो गया फिर दो हो गया रो और फिर दो रो के बाद दो प्लस करना है तो इसमें देखिए दो रो नीचे जाना है तो एक यह होगा है एक दूसरा इसके बाद यहीं नहीं है इसी में लिखा हुआ यह 8 हमको यहीं तख पहुंचना है तो यहाँ पर हम simply 2 लिख देते हैं ठीक है कॉमा देंगे और यहाँ पर आपको क्या करना है simply equivalent 2 दे देना क्योंकि यहाँ पर दो रो पर आने के बाद एक दो दूसरे नमबर पर यह है तो यहाँ पर simply आपको 2 दे देना है तो 2 जैसे ही दे देंगे और bracket को close करेंगे और enter प्रेस करेंगे तो यहां आपको result मिलेगा 8 देख सकते हैं 8 आया हुआ है इसको मैं एक अलग color से highlight कर देता हूँ ठीक है यह देखिए अब अगर इसी formula को मैं यहां पर apply करता हूँ यह offset लगाता हूँ अब माल लीजिए कि यहीं से हमें चलना है और माल लीजिए कि यहां पर हमें आना है यह 7 जो दिख रहा है यहां तक हमें आना है तो अभी हमें क्या करना होगा कैसे हम यहां तक आप आएंगे इसी के बारे में चलिए आगे discuss करते हैं तो यहां पर एक row हो गया दो row हो गया अगर आपको 2 step left में जाना होता है तो minus 2 लिखते हैं अगर 3 step जाना होता है तो minus 3 लिख देते हैं इसके बाद बंद कर ये bracket को और आप हमें क्या करना है एंटर प्रेस करना है तो simply प्रेस कर दीजिए enter और हो जाएगा ये जादू यहाँ पर 7 आपको देखने को मिलना है ठीक है आयोब की ये formula आपको जरूर समझ में आया होगा वीडियो पसंद आए तो शेयर करें thank you for watching this video